हेलो दोस्तों, मेरे नए वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवानी और हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की Unlock 4.0 की कुछ गाइडलाइंस। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। इस खबर को सुनने के बाद दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट करके अपनी खुशी जताई। आइए जानते हैं कि इन गाइडलाइंस का हमारे लिए क्या मतलब है। सबसे पहली बात, जो भी इंडिया में कंटेनमेंट जोन्स थे, यानी कि जहाँ पे केसेस बहुत ज़्यादा थे, वहाँ पे स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉकडाउन 30 सितंबर तक जारी रहेगा। पॉइंट नंबर 2, मेट्रो रेल की सेवाएं 7 सितंबर से एक फेज्ड मैनर में चालू कर दी जाएंगी। अभी तक जो खबर आ रही है उसके हिसाब से मेट्रो में कितने पैसेंजर्स चढ़ सकते हैं उस पर एक लिमिट रहेगी। ट्रेन्स लंबे देर तक आपका इंतजार करेंगे ताकि धक्का मुक्की ना हो। मेट्रो के कोच में थर्मल कैमरास लगे रहेंगे जो ऑटोमेटिकली आपका कितना टेम्परेचर है वो बता देंगे। आप फेस मास्क के बिना एंटर नहीं कर सकते और जो कोच का टेम्परेचर है वो 26 डिग्री पे मेंटेन रहेगा। इसके अलावा मेट्रो पे सिक्योरिटी बढ़ा दी जाएगी ताकि इन नॉर्म्स का पालन हो सके। कोई भी सोशल, एकेडमिक, स्पोर्ट्स, एंटरटेनमेंट, यहाँ पे आपकी मूवी थिएटर्स आ जाएंगे, पॉलिटिकल रैलीज या कोई भी campaign, cultural and religious purpose के लिए एक सीलिंग लगा ली गई है, मतलब कि एक अपर लिमिट 100 लोगों की। 100 लोगों से ज़्यादा एक जगह पे इकट्ठे नहीं हो सकते हैं। साथ ही साथ जो बाकी के बेसिक गाइडलाइंस थी कि सबको मास्क पहनना है, सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स फॉलो करने हैं और thermal scanning, hand wash, sanitization, वो सब वैसे ही बरकरार रहेगा। गाइडलाइन नंबर 4, कोई भी स्कूल का स्टाफ, भले वो टीचिंग हो या नॉन टीचिंग हो, उनमें से 50% लोगों को अब स्कूल में बुलाना अलाउड है, लेकिन उसके लिए एक पर्पस डिफाइंड है कि वो सिर्फ ऑनलाइन टीचिंग या टेली काउंसलिंग जैसे चीज़ों के लिए ही बस स्कूल आ सकते हैं। हमने बहुत सुना है कि बहुत सारे टीचर्स हैं जिनको ऑनलाइन टीचिंग में काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं, तो ये कदम इन सब चीज़ों को दिमाग में रख के गवर्नमेंट ने लिया है। गाइडलाइन नंबर 5, जो पहले रिस्ट्रिक्शन था लोगों के ट्रैवल करने में या गुड्स के ट्रैवल करने में दो स्टेट के बीच में या with in the same state, वो रिस्ट्रिक्शन अब हट गया है और आपको कोई भी परमिट या परमिशन या अप्रूवल लेने की ज़रूरत नहीं है। अगली इंपॉर्टेंट गाइडलाइन स्कूल स्टूडेंट्स के लिए, तो स्कूल्स ओपन नहीं हो रहे हैं, लेकिन अगर क्लास 9 से लेके 12वीं क्लास तक के बच्चे अगर स्कूल जाना चाह रहे हैं वॉलंटियर बेसिस पे, मतलब कि स्कूल मैंडेटरी नहीं कर सकता है कि आपको आना ही आना है, और इसके लिए पर्पस भी डिफाइंड है कि उनको अगर टीचर से पढ़ाई में हेल्प चाहिए तो ऐसा उनका स्कूल आना अलाउड है, लेकिन इसके लिए उन्हें अपने पेरेंट्स या उनके गार्जियन से एक रिटन कंसेंट लिखवानी होगी।
ऐसे ही जो PhD scholars हैं या जो पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हैं, अगर उनको अपने पढ़ाई के लिए, अपने रिसर्च के लिए अगर लैबोरेटरी या कोई एक्सपेरिमेंट अगर करना है, उसके सामान की ज़रूरत है, तो वो अपने कॉलेज जा सकते हैं। गाइडलाइन नंबर 8, कोई भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी Central Government की परमिशन के बिना कंटेनमेंट जोन के बाहर लॉकडाउन नहीं लगा सकती है। Point number 9, open air theatres, यानी कि वो थिएटर्स जहाँ पे एक छत नहीं होती है, जहाँ पे लोगों को पास पास चिपक के नहीं बैठना पड़ता है, ऐसे थिएटर्स 21 सितंबर से ओपन हो सकते हैं। तो ये एक थोड़ा रिलीफ है उन लोगों के लिए जो कि प्लेज और ड्रामाज और थिएटर्स से जुड़े हुए हैं, और हम ऑडियंसेस के लिए भी, because काफ़ी टाइम से हमें एंटरटेनमेंट नहीं मिला है। गाइडलाइन नंबर 10, जो भी कोविड-19 को लेके नेशनल डायरेक्टिव्स इशू हुए थे पहले, उन सब का पालन अभी भी करना है, भले वो सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स हो या शॉप्स में लोगों को कैसे खड़े होना है उसको लेकर हो, वो सारे नॉर्म्स अभी भी एप्लीकेबल हैं। Thank you for watching this video. Stay home, stay safe, and like, share and subscribe this video if you found something useful in it.